नमस्कार दोस्तों, ये है 575 5.75 Ounces, because अगर 575 Ounces हो तो काफी बड़ी गेंद हो जाएगी। 5.75 Ounces. और सबसे पहला सवाल ये आ रहा है मेरे पास कि मैं ये टी शर्ट पहन के क्यों बैठा हूँ। ये गुरिल्ला मार्केटिंग नहीं है। दरअसल बात ये है कि एक कॉफ़ी शॉप है जो हमारे ऑफिस के बिल्कुल बगल में है, जहाँ पे हमारे जैसे लोग काफ़ी अननेसेसरली पैसा खर्च करते हैं। तो हम होप ये कर रहे हैं कि हम इनकी टी शर्ट पहन के अगर बैठेंगे तो शायद वो कॉफ़ी हमें फ्री में पिला दें।
हम्म,
Nikhil Naz is here, Jamie Alter is here, और हम बात कर रहे हैं एक ट्वीट पे आधारित जो कि Parth Jindal जो ओनर हैं Delhi Capitals के, JSW के, आ, उन्होंने कहा है कि उनके जो खिलाड़ी हैं Rishabh Pant और Ashwin, उनको इंडिया के टीम setup से बाहर क्यों रखा जा रहा है, उनको मौका देना चाहिए।
हम्म, हाँ।
तो फॉर एंड अगेंस्ट
आपका टाइटल ही बहुत अच्छा है, आईपीएल की दोस्ती इंडिया पर डोंट फोर्स जी। सो इससे पता लगता है आप किस साइड पे हैं।
किस क्या क्या किस पक्ष में है?
<laughs> साइड में है।
ऑब्वियसली कि don't don't force your opinion on the Indian team, ये मुझे अंदाजा हो रहा है आपके टाइटल से।
हम्म।
तो सवाल पहला ये मैं आपसे पूछूंगा फिर कि अगर इनके प्लेयर हैं तो उन्हीं को पुश करेंगे, जाहिर है, why not?
हाँ। मैं तो मैं तो सहमत हूँ इनसे, मतलब मुझे इसमें कोई बुराई नहीं लगती कि इनका, जैसे आपने आ, कहा, एक तो इनके प्लेयर्स हैं, दूसरी बात हमें ये भी रियलाइज़ करनी पड़ेगी कि ये ठीक है आईपीएल टीम के ओनर तो हैं, बट जेन्युइनली स्पोर्ट फैन भी तो हो सकते हैं। Twitter is his personal platform, अगर वो वहाँ अपनी राय नहीं रखेंगे तो कहाँ रखेंगे, तो एक चीज़ वो हो सकती है।
Right, कहाँ रखेंगे?
दूसरी बात ये है कि I mean अगर आप इसके डेप्थ में जाएं, स्टेटमेंट की डेप्थ पे अगर आप जाएं, तो भी मुझे लगता है इन्होंने कोई गलत चीज़ नहीं की है। इन्होंने सिर्फ टीम नहीं, इन्होंने बेंच के बारे में ज़्यादा बात की है कि आपने Rishabh Pant को फिफ्थ टी ट्वेंटी आई में खिला लेते, आप जीत चुके थे टी ट्वेंटी आई सीरीज, या थर्ड वनडे में खिला लेते, आप वनडे सीरीज हार चुके थे, तो तब आप उन्हें मौका देते थे।
हम्म हम्म हार चुके थे।
बाकी तो जो टीम को डिसाइड है आप वो कर सकते हैं।
हम्म
दूसरा, उन्होंने Ashwin के बारे में लिखा, which is also valid debate. अगर आप मेट्रो में जैसे आपको कहीं फैंस मिल जाते हैं, पूछ सकते हैं आपसे कि भाई क्यों Ashwin को आप लिमिटेड ओवर में सडनली डिसाइड हुआ कि लिमिटेड ओवर में नहीं रहना चाहिए, वो he can also be considered कि वो है।
हम्म।
तो उनसे मैं अग्री करता हूँ, लेकिन मुझे ये लगता है इनके ये ट्वीट से Pant और Ashwin को फ़ायदा नहीं, ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि हमारा कल्चर ऐसा है कि जैसे ही आपकी सिफारिश ओपनली हो गई तो आपको मार्क कर लिया जाता है।
नुकसान है। हम्म। इवन if एक बिलियनियर आपकी सिफारिश कर रहे हैं तब भी।
हाँ, बिलियनर कर रहा है, और इवन इफ आपने उसको नहीं कहा है, आपने उसको बिल्कुल मतलब ये कहानी की आप मेरी तरफ से एक ट्वीट तो कर दे, आपने नहीं कहा, लेकिन अब आप फंस गए जैसे ही आप ये करेंगे, क्योंकि आपको पता है हमारे यहाँ ईगोज इतनी बड़ी होती हैं कि हो सकता है कोच बैठ के बोले अच्छा अब ये मुझे बताएगा कि
बिल्कुल। हाँ। हम्म।
बिल्कुल।
क्या टीम है, तो ये दो तो अब नहीं खेलेंगे, you know it is.
ईगो वाली तो बात है ही, not only limited to the coach, क्योंकि हम कप्तान भी है, सिलेक्टर्स भी हैं, काफी लोग हैं।
हाँ, हाँ, कोई भी, हाँ एग्जैक्टली सेलेक्टर, बिल्कुल,
तो आपकी कंस्पिरेसी थियरी क्या है यहाँ?
उस पे मैं उस पे मैं आऊँगा। देखिए एक एक कहावत है, टाइमिंग इज एवरीथिंग.
<laughs> अच्छा।
अब आप टाइमिंग देखिए, ठीक है।
हाँ।
Parth Jindal ने इससे पहले टू माय नॉलेज उन्होंने कभी कोई ट्वीट नहीं किया आईपीएल को लेके, ठीक है।
हम्म,
वो भी उन्होंने दो बड़े खिलाड़ी का नाम लिया in the context of IPL, क्योंकि IPL टीम के ओनर हैं।
हम्म।
हम लेट्स आईपीएल पे हम जरा गौर डालेंगे।
हम्म।
Ashwin अभी हाल ही में दिल्ली डेयरडेविल्स आए हैं किंग्स इलेवन पंजाब से। Pant इनका सबसे बड़ा प्लेयर है आईपीएल में, श्रेयस अय्यर इनका कैप्टन है, पर biggest drawer for Capitals is Rishabh Pant.
Rishabh Pant.
Rishabh Pant पे वैसे ही चर्चा हो रहा है काफी टाइम से कि वो क्यों नहीं खेल रहे, क्यों नहीं, पूरा न्यूजीलैंड दौर वो नहीं खेले।
हम्म।
ये सवाल मैं समझता हूँ। Ashwin वाली बात, क्योंकि Ashwin जो है वो 2017 से कोई भी व्हाइट बॉल फॉर्मेट इंडिया के लिए खेले ही नहीं है।
हम्म।
सिलेक्शन आपके बेसिस पे होता है व्हाइट बॉल फॉर्मेट। उनका आईपीएल कुछ खास गया नहीं। हम अभी भी बात याद करते हैं वो मंकड़ वाला इंसिडेंट, अगर Ashwin की बात देखा जाए, टीम ने कुछ खास नहीं किया, Ashwin खुद नहीं किया, तो किस बेसिस पे Ashwin जो है आप वो उनको खिलाओगे?
हम्म।
अगर आप थोड़े इसमें झांकेंगे तो Ashwin का एक कमेंट था कुछ महीने पहले कि अभी फिलहाल मैं नहीं खेल रहा हूँ क्योंकि इंडिया को एक फैसिनेशन है रिस्ट स्पिन से, मतलब कुलचा,
हाँ,
हम्म।
कुलदीप यादव एंड युजवेंद्र चहल, अलग बात है।
हम्म।
अगर आप उनके लाओगे कुछ बेसिस आपको चाहिए टी ट्वेंटी फोर में, फिलहाल वो दूर है यहाँ से। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आईपीएल के बाद शायद वो वापस आ जाए, पर अभी आईपीएल नहीं खेला जा रहा है, तो आई थिंक मैं आपकी बात से सहमत हूँ, इससे Ashwin को नुकसान हो सकता है।
हम्म,
वही Ashwin है जो सूत्रों के अनुसार काफी कुछ टेस्ट मैच नहीं खेल पाए क्योंकि उनकी जो एटीट्यूड है, उनकी जो आउटस्पोकन एटीट्यूड है, वो कुछ सीनियर प्लेयर्स को हजम नहीं हुआ। तो आई थिंक वाकई में ये Ashwin के लिए थोड़ा नुकसान हो सकता है।
तो ये Ashwin की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, आई थिंक ये कल्चर की प्रॉब्लम होनी चाहिए।
कल्चर, बिल्कुल।
मान लीजिए उनके में ये है एक चीज़ की बोलते हैं, ठीक है, और जो मन में आता है बोल
बिल्कुल
सोचते हैं, बोलते हैं,
देते हैं,
बोलना भी चाहिए, बोलना भी
हाँ बोल।
तो उसमें क्यों उनको ड्रॉप किया जाए जस्ट बिकॉज वो हर्ट कर देते हैं किसी का ईगो, चाहे वो मैनेजमेंट हो।
चाहिए,
तो ये कल्चर की प्रॉब्लम है, not Ashwin. I mean I would like people to be vocal और बोले, हर आदमी
बिल्कुल। बिल्कुल।
या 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 हम्म।
एक जैसा थोड़ी हो सकता है चुप बैठ के।
और हम हमने देखा है खास करके एशियन Cricket में जो भी आवाज उठाता है कहीं ना कहीं उसको कर्ब कर देते हैं।
हाँ हाँ,
ये इतिहास गवाह है इस बात का।
हम्म।
पर जहां तक Ashwin के बारे में, I go back to timing is everything. Test match आ रहा है, Ashwin is is still your lead spinner, पर हो सके हमने देखा है ओवरसीज दौर में Ashwin is not an automatic starter anymore, right?
हम्म
तो अगर कहीं ना कहीं वो पहला टेस्ट नहीं खेले वहां पे, क्या हम वापस इस ट्वीट पे जाएंगे?
हम्म हम्म।
लोग तो जाएंगे, लोग दो और दो जोड़ के आठ निकाल देंगे।
हम्म। हाँ।
तो ये I am not, मुझे लगता है कि इनको ट्वीट नहीं, like you said it's his choice, but timing जो है इस पे थोड़ा शक करना पड़ेगा।
इससे हाँ। hmm. और ट्रेंड भी क्या पता शुरू हो जाए, इन्होंने ट्वीट किया इसके बाद तो।
बिल्कुल। दूसरी बात, आपने कंट्रोवर्सी का जिक्र किया था, अब अगेन सूत्रों के अनुसार जो हम वाकिफ हैं इन चीजों से, सूत्रों के अनुसार सौरव गांगुली जो कि BCCI प्रेसिडेंट बनने से पहले Delhi Capitals के साथ वो एक मेंटोर के रोल में एडवाइजर थे वो, उन्होंने अपेरेंटली अजिंक्य रहाणे और Ashwin को कहा कि आप यहाँ आ जाओ।
एडवाइजर, मेंटोर, हाँ।
उनका काफी बड़ा हाथ था इस कैपिटल्स को सिक्योर करना, Ashwin और रहाणे जो कि राजस्थान रॉयल्स,
और उसके बाद Delhi Capitals की परफॉर्मेंस भी ठीक रही है, वो प्लेऑफ्स तक पहुंचे।
बट अभी तक ये दोनों आए नहीं।
हाँ।
ये अभी इस ऑक्शन की बात है जो अभी हाल ही कुछ एक डेढ़ महीने पहले हुआ, तो अभी तक इन ना रहाणे ना Ashwin खेल चुके हैं Delhi Capitals के साथ।
हम्म अच्छा, राइट,
अब अब वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के तौर पे वो अभी Delhi Capitals से ऑन पेपर ऑफिशियली जुड़े नहीं है। अगर हम थोड़ा जांच करेंगे क्या इस ट्वीट के पीछे इनका भी हाथ है?
हम्म
हम्म।
You don't know, right?
अगर चले माने जिमी, अगर इनका हाथ भी है, अगर उस को भी हम मान लें, तो ये कोई नई बात तो है नहीं इंडियन Cricket में। अब आप एग्जाम्पल के तौर पे पीछे चले आए, श्रीनिवासन BCCI के प्रेसिडेंट भी थे, चेन्नई टीम के ओनर भी थे, आ, आ, हाँ श्रीकांत बिल्कुल उनके।
श्रीकांत, श्रीकांत,
अच्छा, मैं कुछ एग्जाम्पल लूंगा आज के दिन में। जैसे आप जानते हैं बहुत फॉर्मर प्लेयर्स आइदर मेंटोर या कमेंटेटर बन आ, जो हैं, जो इस वक्त हैं, वो आईपीएल टीमों से जुड़े हुए हैं, ठीक है।
बिल्कुल हम्म
असिस्टेंट कोच हो सकता है, कोई कमेंटेटर हो सकता है, कोई हेड
या या
हम्म हम्म
कोच हो सकता है। तो जब आईपीएल होता है तो वो कमेंट्री नहीं करते क्योंकि वो ये किरदार निभा रहे हैं, ठीक है। लेकिन जब आईपीएल नहीं होता तो ये कमेंटेटर होते हैं।
हम्म
तो हमने ये देखा है कई ऐसे लोग हैं जो आईपीएल टीमों से जुड़े हैं, जब कमेंट्री करते हैं तो अपने फ्रेंचाइज के खिलाड़ियों का पक्ष रखते हैं। अगर उनको टीम से बाहर किया गया तो बोलते हैं नहीं मुझे लगता है ये अच्छा है, इसको रखना चाहिए, इसको थोड़े ज्यादा चांस है।
बिल्कुल हाँ या या
तो ये चीज तो एग्जिस्ट करती है। तो फिर आउटरीच सिर्फ Parth Jindal पे क्यों किया जाए जब ये चीज है ही।
and it's a natural thing नहीं कि आप जिस ड्रेसिंग रूम में आप टाइम स्पेंड कर रहे हैं, जिन प्लेयर्स के साथ आप ट्रैवल कर रहे हैं, रह रहे हैं, उनको आप देख रहे हैं, आप प्रॉक्सिमिटी से देख रहे हैं, तो ऑब्वियसली आप उनकी वैल्यूज उन, या उनका वैल्यू देखेंगे आप, जहां स्पेशली अगर इंडिया टीम किसी भी फॉर्मेट में अच्छा ना कर रही हो तो यू Will think कि मेरा कौन सा प्लेयर है जो इस रोल में बेटर परफॉर्म कर सकता है, तो वो तो हो ही जाता है आई गेस.
हम्म हम्म हाँ। हाँ। बिल्कुल। हम्म। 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 हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म
सो ब्रॉडर ये थोड़ा मेसी सीन है, लाइक conflict of interest type situation.
हम्म हम्म। बट इसमें बस एक चीज़ है कि अब जैसे ये चीज़ें हो भी रही थी, जैसे हमने बात की होती भी थी, आ, लेकिन ओवर्टली नहीं की जाती थी, भाई कोई ओपनली आके नहीं ऐसे आ, कहता था या टीम से जुड़ा नहीं था। अगर कमेंटेटर है, टीम से जुड़ा है, जब कमेंट्री कर रहा है, अगर मैं उसको बोलूँ भी कि आप इसका पक्ष क्यों रख रहे हैं, वो ये कह सकता है नहीं जेन्युइनली मेरी ओपिनियन वैसी है कि ये प्लेयर वैसा है, तो मैं उस पर।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अगर एक ओनर करते हैं, उसका बस एक जो बुरी चीज़ मुझे नजर आती है वो ये कि ट्रेंड सेट हो जाएगा
हम्म बिल्कुल।
हम्म हम्म
आगे चलकर, और इतने बड़े बड़े इन्फ्लुएंशियल Owners हैं IPL टीम से,
बिल्कुल।
बिल्कुल।
वो सब बोलने लगेंगे, तो फिर क्या हम भारतीय Cricket का जो बेहतरी के लिए जो चीज़ है, that perspective, वो हम उसको भूल जाएंगे क्या? फिर इवेंचुअली क्या ये एक ऐसा हो जाएगा कि जिसके पीछे बड़ा ओनर या जिसकी बड़ी बैकिंग है वो रहे, हाँ, और फिर कुछ जो
वो रहे। हम्म
और बिल्कुल आपने सही कहा, ये भी याद रखिए कि, कि Parth Jindal से बड़े Owners हैं IPL में जो कि आधे देश भी चला रहे हैं, तो वहां से अगर ट्वीट आएगा तो इसका रेजोनेंस क्या होगा?
बेचारे, हाँ। हम्म हम्म हम्म। हम्म
बट वो चलो Tweet आए ना आए, एटलीस्ट इतना तो कह सकते हैं हम कि Parth Jindal अपनी बात पब्लिक डोमेन में रख रहे हैं।
So it's a valid concern. आप कर सकते हो।
बैक एंड से जो जो स्ट्रिंग पुलिंग होता है वो तो चलता ही रहता है, I am sure.
हाँ हाँ। हाँ।
And all these people when we talk about जो IPL के Owners हैं, वो सिर्फ IPL के Owners नहीं है, एज इन IPL teams के Owners नहीं है, they also in different ways running Indian sport across, right?
हाँ hmm हाँ बिल्कुल, जैसे JSW खुद,
जैसे जैसे JSW हो गया,
हम्म
हम्म हम्म
ये ओलंपिक एथलीट्स को भी ट्रेन कर रहे हैं, in fact very closely connected to the Ministry of Sports and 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 the TOPS program, and a lot of our uh, supposedly top contenders for medals at Tokyo 2020 are
correct, हाँ हाँ बिल्कुल, hmm hmm
उनके back
training at the JSW facility.
उनकी जो Facility है, या फिर correct, बिल्कुल, same with the Mumbai owners, उनका भी uh, आप देखिए फुटबॉल में इंटरेस्ट है, बाकी स्पोर्ट्स में है, हाँ हाँ एग्जैक्टली,
They also own a football team uh, playing in the Indian Super League. Same with the Mumbai owners, yeah. uh, पूरा वो तो पूरा लीग ही उनका है, तो तो और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की
बट
के मेंबर भी है नीता
मेंबर भी है नीता
बिल्कुल बिल्कुल
अंबानी, बिल्कुल, हाँ हाँ
अंबानी, तो तो ये just just to finish the point, आपको नहीं लगता है कि in a way it's it has a positive effect also कि BCCI पे थोड़ा दबाव रहेगा कि BCCI will have to be on the ball, accountable, because वैसे तो
बिल्कुल, पर मैं ये थोड़ा मैं टॉपिक को थोड़ा नहीं
हम्म
BCCI नहीं तो कहीं अकाउंटेबल है ही नहीं, कौन सवाल पूछता है BCCI से?
हम्म अग्रीड, लेकिन मुझे उसका जो स्पिन ऑफ इफेक्ट लगता है वो ये है कि I think BCCI को सबसे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है फैंस क्या
हम्म
जी जी।
कहते हैं, क्योंकि और मीडिया क्या कहती है, क्योंकि चाहे वो कितना भी कहते हैं जो मीडिया कह रही है हम हम उस पर ध्यान ही नहीं देते, वो कहना आसान है, वो होता नहीं, क्योंकि
हम्म हम्म
हम्म
media is a reflection of what the society is thinking, तो एक तरह से वो आवाज़ हो गई।
हम्म
यहाँ पे ये है, मुझे जैसे आपने कहा कि भाई अगर ओनर सवाल उठाएगा तो BCCI पे प्रेशर पड़ेगा या नहीं, मुझे लगता है प्रेशर थोड़ा कम हो जाएगा, क्योंकि पब्लिक सेंटिमेंट उनसे दूर चला जाता है, मीडिया सेंटिमेंट दूर चला जाएगा। तो अब अगर किसी कोई फैन या कोई मीडिया वाला ये बोलना भी चाहता था कि आपने क्यों Pant को नहीं खिलाया या Ashwin को क्यों नहीं देख रहे, वो भी अब थोड़ा वो वो भी उसको लगेगा अरे ये तो सब मिले हुए हैं, ये तो टीम का ही है,
हम्म तो वो नहीं बोलेगा।
इंप्रेशन।
नहीं खिलाया तो अच्छा ही है। तो वो मुझे लगता है एक थोड़ा सा डाउन साइड है। आप फुटबॉल का एग्जाम्पल मैं आपको ले लेता हूँ। अब जैसे आईएसएल है, उसको बहुत बैड प्रेस मिलती है अब, ठीक है?
हम्म।
उसके मेरिट डीमेरिट पे डिबेट हो सकता है, बट मुझे लगता है एक बड़ा कारण है कि उसको बैड प्रेस इसलिए भी मिलती है because it's run by one of the top capitalist of the country,
हम्म
Of course.
है ना?
हम्म
अब उस वो क्योंकि इसको ओन करते हैं तो एक तरह से इनहेरेंट डिसलाइक है उस लीग की तरफ।
हम्म।
शायद वो सिर्फ एआईएफएफ चलाती तो शायद ना भी होता, I don't know.
ना
हम्म हम्म
सो ये चीज है problem.
because इनहेरेंट ऑटोमेटिकली थोड़ा गैप बन जाता है ना लोगों के बीच और उन क्लब्स के बीच।
हाँ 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 करेक्ट,
अगर क्योंकि not just जो लीग चला रहा है फुटबॉल वाला बट जो इंडिविजुअल क्लब्स के जो Owners हैं वो भी like it's the point one percent of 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 India like like you saying leading जो सबसे बड़े कैपिटलिस्ट हैं
हाँ कंट्री है, हाँ हाँ।
हम्म।
इस देश में वही चला रहे हैं तो
और हाँ, मीडिया का काम ही ये है कि सवाल उन पे ही पावरफुल पे उठाना, भाई गरीब पे कौन अ, सवाल उठाता है, बिल्कुल।
कि बिल्कुल बिल्कुल पावर बिल्कुल हाँ क्यों क्यों सही बात है आप सही बात
मैं कह रहा हूँ अगर हम वापस उन बस उन दो प्लेयर्स पे आए जिनका ज़िक्र इस ट्वीट में है ऑलरेडी आपने Ashwin ने आपके लिए एक मैच नहीं खेला ऑलरेडी आपने उस पर इतना अनडू प्रेशर डाला है। वो प्लेयर जो लग रहा है साफ़ ज़ाहिर है उनको खेलना है व्हाइट बॉल Cricket खास करके टी ट्वेंटी Cricket दो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आ रहे हैं एक साल के अंदर रफली।
हम्म।
वो चेन्नई के बाद चेन्नई सुपर किंग्स को छोड़ के उनका वो इम्पैक्ट कभी रहा नहीं हालाँकि वो टॉप फाइव Wicket-takers में आते हैं आईपीएल की हिस्ट्री में लेकिन उसके बाद जहाँ भी गए वो इम्पैक्ट नहीं रहा। अब ऑलरेडी प्रेशर है कि वो नई टीम में आए Delhi Capitals लोग इस ट्वीट पे वापस जाएँगे जब Ashwin पहली बार फ़ील्ड लेंगे।
हम्म।
हम्म,
मान लो हम, हमारे पास कोई क्रिस्टल बॉल तो नहीं है विकेट्स नहीं आए लोग
हम्म। हम्म।
हाँ
बोलेंगे आप कहाँ गई तुम्हारी सिफारिश? ऑलरेडी Pant Pant मेरे ख्याल से सौरभ गांगुली के बाद Pant इतना पोलराइजिंग फिगर हमने कभी देखा नहीं।
बिल्कुल।
देखा नहीं।
राइट
इसमें इसमें एक चीज, हाँ बिल्कुल आपने सही कहा ये, और आपको पता है सोशल मीडिया में तो लोग वेट करते हैं कि आपने कुछ ट्वीट किया, जब गलती हुई मैं इंतजार करूँगा, सेव
बिल्कुल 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 स्क्रीनशॉट्स
अरे ये इसने ये बोला।
करके रहते स्क्रीनशॉट। हाँ उसने ये बोला। लेकिन इसमें एक और चीज़ अगर आप देखें, क्या ये चीज़ इस बात पे भी सवाल खड़ा करती है कि IPL Owners अगर इतनी ओपिनियनेटेड हैं जैसे ये जाहिर कर रहे हैं, क्या फंक्शनिंग ऑफ IPL टीम में भी इनका बहुत, see he can be a cricket fan,
हम्म।
sure
but जाहिर तौर पर वो Cricket को उतनी अच्छे से नहीं जानेंगे जितने लोग चला रहे हैं।
हम्म हम्म।
पर अगर उनकी ओपिनियन इतनी स्ट्रांग है फॉर द Indian टीम, तो आप इमेजिन कर सकते हो कि जब आईपीएल चलता होगा तो अंदर क्या होता होगा।
अपनी टीम में तो क्या होता होगा?
तो क्या रिकी पॉन्टिंग जो इनके कोच हैं या जो भी उनका सपोर्ट स्टाफ है, मोहम्मद कैफ उनके असिस्टेंट कोच हैं, क्या उनकी सारी बात ये सुनते होंगे या वहां पे भी कहते होंगे ट्वीट तो नहीं करते लेकिन इसको क्यों बाहर बैठाया, चार मैच हो गए हैं, ये क्यों बाहर बैठा है ना,
हाँ। हम्म।
और वैसे एक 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 और इंसिडेंट था जब एक IPL owner Rising Pune Super Giants के ओनर उन्होंने एक ट्वीट किया था आ, उनकी कप्तानी को लेके सीज़न सीज़न टू में।
ये बड़ा सवाल है। हाँ हाँ एम एस धोनी की, हाँ करेक्ट, हाँ
करेक्ट उन्होंने कहा था कि उन्होंने एम एस धोनी की कप्तानी पे शक किया था और मेरे ख्याल से 24 या 48 घंटे के अंदर twitter पे ही अनाउंस किया था कि स्टीवन स्मिथ जो है वो धोनी को रिप्लेस करेंगे।
बिल्कुल वो कैप्टन,
तो ये पहली बार नहीं हुआ है पर उसके जो रिपरकशंस थे हमने देखा ना तो वो टीम का कुछ कभी कुछ हुआ हालाँकि फाइनल पहुँचे थे पर उस टीम को कोई याद नहीं करता अभी।
हम्म।
It made noise कि आपने धोनी पे कैसे मिस्टर गोयनका ने शक किया था।
हम्म।
तो यही बात स्क्रीनशॉट के बाद हो रही थी, तो लोग इस ट्वीट को निकालेंगे जरूर फ्यूचर में।
But that is the peril of capitalism, जहाँ पे आप, है ना भाई, अब पैसे से चल रही है तो जो पैसे दे रहा है वो सवाल करेगा।
And the peril of, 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 of Twitter also.
Of Twitter also, बिल्कुल नहीं। अगर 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 आप और हम भी किसी मीडिया हाउस के लिए काम कर रहे हैं जहाँ आपको एक तनख्वाह दी जा रही है,
Very very dangerous.
बिल्कुल
तो जो तनख्वाह दे रहा है वो सवाल
बिल्कुल
सवाल
खड़े करेगा।
बिल्कुल
शायद वही चीज़ है, चाहे वो जर्नलिस्ट ना हो या उसने Cricket कभी कवर नहीं किया हो, लेकिन आपकी या मेरी रिपोर्ट अच्छी नहीं लगी तो वो कह सकता है ये क्यों बकवास तुमने लिखा है।
या, या, बिल्कुल।
हाँ हाँ, है ना।
हुआ है सर, हुआ है, <laughs> हुआ है, हुआ है।
तो तो
टॉप से आया डीएम, ये, ये ट्वीट को निकाल दो।
हाँ, तो ये हर सोसाइटी के हर पहलू में ये देखने को मिलता है, सिर्फ Cricket ही इकलौती ऐसी जगह नहीं।
फेयर इनफ, फेयर इनफ।
हम्म।
और कुछ होना हो 5.75 Ounces पे मुझे काफी कुछ सीखने को मिल जाता है, स्पेशली Cricket के बारे में।
हाँ, नहीं हम भी सीखते हैं, देखिए आप संवाद जब होता है तो
और हाँ
बिल्कुल बिल्कुल
सीखते हैं।
बिल्कुल सही बात है। तो आई होप आपके लिए भी ऐसा ही कुछ अनुभव रहेगा और लगे रहेगा, बिकॉज हम एक विषय पे बात करते हैं लेकिन उसमें से तीन चार पांच कॉन्वर्सेशन पॉइंट्स निकल ही आते हैं समहाउ। तो we'll keep doing this more often and,
और अगर इनको कुछ चाहिए, कोई टॉपिक के बारे में हम बात करें तो हमें
हाँ बिल्कुल बिल्कुल प्लीज, हाँ हम
बिल्कुल
कमेंट करें, हम उस पर कर देंगे नेक्स्ट।
सब twitter, twitter, Instagram, Twitter warrior हैं हमारे साथ।
कमेंट करिए और,
नहीं तो हमारे।
और लिंक्स प्लीज लाइक, लाइक कीजिए, शेयर करिए और ऑफ कोर्स चैनल को सब्सक्राइब भी करिए।
बिल्कुल, थैंक यू फॉर वॉचिंग।